दर्षथ को भी पता था उनको नहीं करने पर वो कितनी पrete उपने को आजो आपकषो तो मैं आता हो उनकर और मेरे साथ बेज़ आए या मैं चला जाओं उनके उस करोओद को देखकर आजाइए ने करह का आपकी इच्छा, आंखों में आसूते, कौसल्यादी की ताड़का, रक्षस, रक्षसी और उनको कैसे माल सकते हैं मेरे दो बेटे, विश्वामितर जिसे उनको ले जाना चाहते हैं, दोनों लेकर विश्वामितर ने कहा, कि दोनों को मेरे साथ ले दो, राम और लक्षवन को लेकर विश्वा में तो चलतेगे अपने आश्रम जहां सिध्धाश्रम का दौर था वहां सिध्धाश्रम तक एकने करने के लिए जाने हैं तो राम और लक्ष्वन को पताने लेगे कि तुमने धन्र विद्या वस्ट महाश्री के पास सीखी लेकिन जो आज ताड़का मारीच यह मायवी रक्षस है आगाश में दिखते नहीं और वो हमारे एकने में रत्त मां साथी डाल कर एकने को भंग करते हैं और उस एकने को भंग करने के बाद फिर एकने को मुर्त पर अच्छा दाने के लिए बहुत समय लगता है इसलिए तुमने तुमने रक्षा के लिए ले हूं जिस विद्या के कारण तुम उनको भी हरा सकते हूं राम और लक्ष्वन ने कहा कि क्या हमारे वस्ट मार्शिम दी हुई विद्या से काम नहीं चलेगा उनने कहा नहीं वे माया विरक्षस है तो मैं तुमें और धन विद्या बला अति बला नाम की विद्या को सिखाता जिससे तुम इस संसार में उन सभी को हरा सकते हो जिससे सिद्येश विद्या का गया है अब राम और लक्ष्वन पींच में आ गया है ये है कि मैंने एक गुरु से दिक्षा ली है वस्ट मार्शिस अब विश्वामतर से अगर दिक्षा लूँ तो क्या ये ठीक रहेगा या ना लूँ उनका प्रश्ण बार बार ये प्रश्ण करते गए कि अभी क्या करना चाहिए और उनको वहाँ कोई उत्तर देने वाला नहीं था क्यूंकि विश्वामतर के सामने जौब देने वाला नहीं था विश्वामतर ताड़ गए विश्वामतर को लगा कि राम और लक् कि है ता कि तो मुझे घुरू को को अ ग्यान दे रहा हूस जुशामित्र भ्रम रशी हो हम आपके आधनिया का पर requirementcott हैं आपके रक्षा करने के लिए आये हैं आपने जो इस रक्षा के एकनी की रक्षा के लिए मुझे बुलाया था उस रक्षा के लिए हम आये हैं हम जरूर आप जैसा कहेंगे सुनेंगे और उन्हें बला और अकिबला विद्या को उन्हें प्रदान किया उन्हें जिस दिन प्रदान करने का समय आया तो विश आज मेरे साथ आकर नाना होगा। उनको पहले नहला है। अब शेक किया शिशावी शेक दिक्षा दी। और उसके बाद उनको बला और अतिबला विद्या देते हुए उनको एक रुद्राक्ष दिये। जिस रुद्राक्ष पर तृशूल आदी रहते हैं। उसे आज भी हमार जमाने में मधुरूपें डुद्राक्ष कहा जाता है। वो आज ही का दिन था आप गुरुजी का एक कैसे 1982 वाला निकाल कर देखो गुरुजी ने कहा था कि आज हुली को क्यों मनाते हैं। आज राम, कृष्ण, जितने भी आवतारी नरसिवा, जितने दर्शावतार हुए हुली के दिन को तांत्रिक रात्रिक कहते हैं, उन्होंने ऐसी विद्या अपने गुरु के पास से ली, जिसके करणवे महान कहला है। यही बात परमपुजी सद्गुर्द्य जिभी कहरा है। अज हुली का का दिन, क्यों स्रेष्ट है। हर आवतार में, हर आवतार में समर्थनाजी हैं, ऐसी दीक्षा, राम चंदर जी को और विश्वामित्र आज के दिन देते हैं, उसे बला अर अतिबला विद्या का गया है, तो आप आज के दिन की प्रमुखता, आज के दिन की विशिचता आप जान सकते हैं। आज भी किसी पे रोगों से हमें मुक्ति प जिसके पास बला और अतिबला विद्या होती हैं, अगर आपको कोई भी स्किन डिसीज हो, समझो चर्म की व्यादी हो, तो आप चर्म की व्यादी करते हैं, आपके शेर पर जो कपड़ा डालते हो, उसके उपर नहने के बाद, उसको केवल उसके उपर पानी से ही राम लिख लेकिन वह वेक्ति बला और अति बला विद्या का न्याता होना चाहिए हनमान जी भी बला अति बला विद्या के न्याता थे दुनाचार ये करना, कार्ति विर्यारजुन इनको जब ये विद्या के बारे में फूचा गया तो इस विद्या उनको देनी, इसे सिध्धेश्वरी विद्या का गया जो इस विद्या को सिध्ध कर लेता है उसके जिवन में कभी रोग राई आना तो दूर किसी प्रकार का रोग राय बेर सहन करने की शक्ति और ऐसी रोग राय उसे भाग जाए जब वो इस मंत्र को करें इसको अपने पास रखें उसके जिवन में आपके पास करोड़ों रुपे हो सकते हैं बंगला हो सकता है सब कुछ हो सकता है लेकिन आप बीमार पलंग पर पड़े हो तो उसका क्या लाब पहले आपका शेर का स्वस्थ होना ज़रूरी है आप जहां शेर स्वस्थ रहे बिना रोग राईयों से रहे तो आप स्ष्ट ताके साथ अपना जीवन विदीद कर सकते हो और हर आनंद को प्राप्त कर सकते हैं उस आनंद को प्राप्त करने के लिए जिस बला और अतिबला विद्या को देते समय विश्वामित्र ने रामजंदी से कहा आओ अभिशेक के लिए चलें राम लक्षमन अभिशेक के लिए जा रहे थे लेकिन वही संशे बना हुआ था कि मेरे गुल गुरु तो वसिष्ट है हम विश्वामित्र के पास से कैसे लें तो उनने विश्वामित्र ने कहा कि तुम्हारे सहस्त्रार में वसिष्जी ने अपनी स्थापना कर लिए गुरु की स्थापना हुई सहस्त्रार फॉंडलीनी में आज मैं तुम्हारे हुर्दे में विश्वामित्र को स्थापना करता हूँ और ये हुर्दे स्थापना का सिध्धिक अदिशा आशीदिन ने उनको प्रदान की थी विश्वामित्र ने राम के हुर्दे में विश्वामित्र की और कहा था जो कभी भी विद्या देने वाला और रशी कभी भी मिले कभी विद्या देनी की बात कहे तो कभी उसे ना नहीं कहना और किसी प्रतार का संखोष ना करना क्योंकि गुरु और एक योग्य विक्ति जानता है कि तू योग्य है तो मैं उसे तुझे विद्या उस विद्या को ब्रदान करूँगा अगर तू योगी नहीं है तुम भी विद्धिया भी देने से आके पीछे करता हूँ और तू ज़े विद्धिया नहीं देता मैंने इतनी लोगों में तुझे ही क्यों चुना है राम लक्ष्मन तुम्हें ही चुनकर क्यों लाया, तुम्हारे पिताजी को भी लासकता था लेकिन मैंने देखा कि तुम्हें आगे चलकर रावन को मारना है, ये तो रावन की बहने है ये रावन का सहिंज है और रावन को मानने के लिए तुम्हारे पास बला और अथी बला विद्या की होना जरूरी है और तुम्हें और भी कष्ट सेने हैं एक आप चाहे मानो या ना मानो रहसी की बात बताता हूं गुरू के साथ अपन जुड़ने के बाद अपने जीवन में कष्टों का आरंब होता है कष्ट आरंब हो जाते हैं क्योंकि हम गुरू जी के पास जब जाते हैं तो मैल के शरीर से जाते हैं और गुरू धोने लगता है धोते समय तो कष्ट होगा ही तो कपड़े से मारेंगे ही मारेंगे धोएंगे साबन लगाएंगे, असीड वरा साबन लगाएंगे, धौएंगे तो धौएंगे, हम उसको नहीं सहयन कर सकते हैं, और कहते जब अपा गुरु से कि नौ से दूस उनीस सो बैसी में मैं गुरुजी से मिला और 1993 में गुरुजी नी मुझे मेरा उद्धार किया एक विशिश दिक्षा देकर मुझे उपता है वो थर्ड जुन 1993 था कि चाहे राम हो चाहे पांठो कुरुजशना का सथ रहने पर भी पांठो वसिश भी विश्वामत्र जीसे रुशी रहने पर भी राम चंदर जी आँप परिवार वाल मी की जैसे व्यक्ति रहने पर भी सीता जी का वनवास ये सारे भी बारा साल तक रहे जिसके जीवन में एक बार गुरू से बनकर तुम बारा साल रहो उसके बार तुम वीज़े ही कहला होगे गुरू को हार्निस नहीं आने से और ये बारा साल का विक्तिक भी इसलिए है तुम्हारे बारा राशिया है और राशियों को नौग्रहों को सारे दो देकर तुम्हारी श्रीकुष्ट दगमिके प्लिक्रिया करता है गुरू लेकिन तुम्हे उस बारा साल तक अगर तुम गुरू के साथ निश्ठा के साथ जुड़े हुए हो तो तुम्हे कोई हरा नहीं सकता तुम्हारे को पीछे कोई बला नहीं सकता संसार का देवता भी तुम्हें हरा नहीं सकता ये मेरी ग्यारेंटी है लेकिन हमें उस बारा साल तक गुरू के साथ जुड़कर रहना और गुरू के किये हुए उस सारे श्रत्तियों को अपने साथ रखना ये जरूरी में आपको आज वही भला आकि भला विद्या जो ग्रू झीजी ने कहा है था कि गुरू की हुले स्थापन दिक्षा ग्रू को हुले बस्थापन करकर हम सामर्थवान बने आज हुली का वह सिष्ट दीन है और कोकाडीजी को मैंने जिस दिन होले का खेत्र करा था तो उनसे पूझा था क्या माँ पानी का इंतिजाम है कोकाडीजी पाप बिचार कि इतना ढूंड पता नहीं लेकिन उनने ढूंड के इस सिद्धक शेत्र को लाया और आज अभी भी कह रहे है कि अभी पानी स्वच चाह रहा है गुरू जी और मैं भी जाता हूं कि मेरे को अभी तक तक इरादा नहीं था कि अभी कुछ दिख्षा दें से त्राड़ पूझा करूं निकल जाओं क्यों कि मुझे यह उत्मार भी जाना है लेकिन अभूआ चाहे मेरे कम 5 शी फांड़ों के होनो हो आप इतने ही शीशे के होनो हो मुझे मैं आपको चाहता हूँ किया अब सिद्ध हो आप आने दन्व करें ये साज जनम नहीं तो गुरू को आप नहीं छोड़े गुरू तो हाथ पकड़ा हुआ गुरु तो आपको साथ नहीं छोड़ेगा लेकिन आप ही साथ छोड़कर भाग जाते हो यह कहते हो है कि गुरु जी मेरी बेटी की शादी है गुरु जी मैं बीमार हूँ गुरु जी पत्नी बुला रहे हैं यह पत्नी बीमार है आपको गुरु को छोड़ने का बहाना चाहिए गुरु तो हाथ पकड़ा हुआ है और जब आप गुरु से भी महत्ता अपने पत्नी अपने पैसा, अपना घर, अपने बेटे, अपने पोत्र, पोत्र को देते हो तब गुरु कहता है कि यह और सित्ध नहीं हुआ जा, तु तेरे उनको देखकर आजा और तुम देखकर आने में यह जन्म नहीं चला जाता फिर दूसरे जन्म में गुरु बुलाता है और दूसरा, गुरु जी कहते हैं कि मैं 25 जन्मों का सक्षी हूँ परमपुल में सावी सद्ध गुरु देखकर निक्रेशां जी कहते थे वह 25 जन्मों का सक्षी हूँ और 25 जन्मों से तुम पकारता हूँ और तुम हर बार मेरा हाथ छोड़ कर जाते हूँ ऐसे क्रिया करने के लिए हमारे में क्या शक्ति चाहिए हमारे में हमारे हुदय में गुरु की स्थापना होनी चाहिए हमारे में एक ऐसी चीज होनी चाहिए कि हम गुरु को कभी नहीं छोड़े और जिसने गुरु को नहीं छोड़ा वह इस संसार में विजी हुआ ऐसा कोई विक्ति तो नहीं है जिसके जीवन में गुरू ना हो और गुरू के बिना किसी का उद्धार हो चाहे हो अलेक्जांडर के हो नहीं हो उसका भी अर्कमडिस नाम का गुरू था उसने भी अर्कमडिस ने भी कहा था कि हैï Alexander तो जाते समय भारत के भारत के पास तो विजई हो का एक इसकी guarantee नहीं है अलेजंडर ने गाता क्यों भी क्यों नहीं विजी हो सकता मैंने इतना विजी किया तुझे भारत से लोटना होगा भारत में जो गुरु परमपरा है भारत में चाणा के और संध्रगुप्त की जो जोडी है तुझे आगे बढ़ने नहीं देगी अलक्जंडर वी लरला के मुझे देखना ही है कि आकरी जोडि है क्या अलक्जंडर राया जैसे ही सिंधु नदी पारकर के अलक्जंडर राया तो उसे पहले ही उनके गुरू ने डरा दिया था कि तो बहुत देख कर जाना हर पाउं डालते हैं समय फुक फुक कर पाउं रखना अलिक्जांडर मावली सेनिक के वेश में सिंधु नदी पारकर घोड़े पर आया तो देखता क्या है कि एक साधु नंगा अपने पत्थर पर लेटा हुआ है सुरश आ रहा है अलिक्जांडर को देखके लगा कि मेरि माष्जी तुक बोलने वाला होता है मैं अनंद के साथ हुआ पता है अब हाँ अलिकजणर नामका रा जान किसी को नंगा नहीं हे नहीं देगा उन्हेंने का उसका बाप भी नहीं रखता, मज़े कुछ निया बीगाँ करता, तो यह बात कैसे है सकता, कि अलेक्जंडर को क्या मालूं की उसका फ़ुशे क्या है, मुझे मालूं है उसका फ़ुशे क्या है, बूले हू कैसे? वो एक हरन के आसन पर हिरन के आसन डाल कर सोया हुआ था तो उसने हिरन का आसन उठा है उठा कर कहने लगा वो हिरन का आसन जैसे उठा वो पूरा लपेट के अगर इधर उदर दोने तरफ से लपेट गया तो वो पंथर पर करके एक तरफ साफ करते गया तो उतनी में हाथ इदर नहीं लगा तो यह लपटते हुआ है इदर साथ ने किया तो हरनकस अजो आसन था इदर लपटते हुआ कितनी बार-बार करता था वो लपटते हुए आरा था उने का यह मूर्ख और क्या करदे एक तरह पत्थर रख दे और दूसरी तरफ ये कर रहें दूसरी तरफ पत्थर रखते बोले ये पत्थर रखने की बात तु जो कर रहा है न ये अलेकजंडर साला आईसा ही मूर्ख है वो इदर से इतना करती है और रहा है इदर से प्लट के उसके पीछे वाले सब उसके उपर आएगी कि उसको जाने ने देंगे, मार देंगे अंदर, यह समझ रहा है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, पीछे से पलट रहा है सारावार, और इधर साराथ इधर, अब इसके उपर पत्थर रखने के लिए, अलेकजांडर की शक्ति है, इसके उपर पत्थर रखने के लिए बीच में ह अनभो करने वर रहा है, आपा धपी तो बच्पन में वि शुन पढ़ाई करते समय है, गुर्ष्ट आपस्तार स्क्रम में पत्थर रहते समय है, आपा धपी है, वानभरस समय आते हैं तो सब को छूड़ने के रिए होे होती है, और सन्यासरा इसे क्रिया है, आनंद की कोई आज तब ग्रीक का राजवा या पूँ अन्भो ने कर सका, वो आनंद मैं अन्भो कर रहा हूँ या अलेक्जांडर को इस आनंद को अन्भो नहीं कर सकता हम अपनी पत्नी बच्यों को देखना चाहते हैं हम बूड़े होते जा रहे हैं हम कब सुकानभ़ करेंगे जब अलकजन्डर को सारे सेने एक बारे कहने लगे तो लगा कि आप मिरजे यहां से वापत जाना है जब वापत जा रहा था तो उस सन्यसे ने कहा अलकजन्डर अब तो आजा, यह कल तक तेरे शिरीर में जो शक्ति थी, उस शक्ति के बारे में उस शक्ति के बलपर दो जाता, अब तो तो ख्षीन हो गया, मेरी दुस्की तुझ पर पड़ी है, तुने अनागरिक लोगों को अशक्तवान लोगों को तुने मारा है, और राज्य की कांशा से त तेरे क्रीक को पहुंचेगा तुझे इस बात का ज्ञान में तुझे जरूर देता हूँ कि तुने इस संसार में क्या पाया और क्या खोया अलेक्जंडर आगे चलता गया जाते जाते वो बीमार हो गया उसकी एक हजार पत्निया थी उसने लूटा हुआ धन हीरे जवारात मनी एक धीग बन गई थी एक तरफ रुपियों का धीग था एक तरफ गहनों का एक तरफ रोमणियों का और एक तरफ कपड़ों का राजथाट बाट सब भोड़े हिसें और वो बीमार था उसने अपने सारे वईद्यों को बलाया और कहा मेरे इलाज में जो भी रखते हो तुम इसमें से हीरे जवरात ले जवर मुझे बचाओ अलिक जैंटर के गुरु अरकमडिस ने कहा इस संसार में कोई जिन्दा नहीं रहा तब उन्हें ने कहा कि तब तुने मुझे यह सब जिने की यह सब जिन्दा कर इतना जीतने की कला क्यों सिखाई जब मैं जिन्दा ही ने रहता यह सब कमाए मैं किस के लिए और कमडिस हास रहे थे उस तब उसको बात यादे उस सन्यासे की जो सिंदुनदी के तक पर था तेरे साथ यह कुछ नहीं आईगा अपने सारे सेन्यकों को बला कर रखा यह सारी चीज़ें रखो मेरे साथ रखो और सारे वईद्यों को बलाओ और बो कि यह वईद्या मेरा कंधा ठोएंगे मैं मर जाओं तो मेरा कंधा यह वईद्य ही लोग डोएंगे और इन वईद्यों को ये बताना होगा कि अगर मरन का वक्त आ गया तो वईद्य ने कोई देवता बता ने सकता आदमी मरेगा ही मरेगा और मेरे जाते समय दोने हाथ दोनों हाथ भी खुले रखना इसलिए कि अलेकजंडर जैसा महाराजा चक्रवर्ती भी जाते हैं खाली हाथ गया उसके अपने साथ कुछ नहीं ले गया और इस ग्न्यान को देने के लिए जो संध्या से काम करने थे वो चाराक के भीजे हुए गुरू थे उन्हें अलेकजंडर को ग्न्यान जिया था कि तुम तुमारे साथ कुछ नहीं ले जाओगे ले जाओगे तो केवल आनन्द और केवल गुरू की एक शक्ति गुरू का ध्यान और गुरू के साथ जीने की कला और अगले जन्में गुरू को मिलने की क्रिया करेगे और केवल गुरू के साथ रहोगे तो क्योंगे जिसके जीवन में गुरु है वो कभी पुशु हो के जन्मन ही लेता जब आखरी में गुरु का स्वरण करता है जैसे कृष्ण ने भी गीता में कहा है कि जाते समय तो अगर मेरा स्वरण करता है तो मैं तुझे मोक्ष दूँगा मुक्ति दूँगा या मुझे मिला लूँगा गुरु भी यही कहता है कि तुझे समय अगर मेरा स्वरण करता है तो तेरी आत्मा मेरे सामने मरने के बाद आके खड़ी हो जाएगी मैं तब तुझे प्रशन करूँगा कि तुझे क्या चाहिए तो फिर यही बात कहेगा कि गुरु जी मेरे पत्नी बीमार है मेरे बच्चे का मेरी जायजात है तो कहा कि तुझे अभी भी मिरे से नहीं चुटा मैं कहता हूँ तुझे जन्म ले ले और तुझे उसी संसार में चला जाएगा और जन्म लेगा लेकिन तो एक बात अगर यह कहता है कि गुरु जी मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं तुमारे साथ रहना चाहता हूँ और गुरु जी परमात्मा है तो वो आत्मा है और वो आत्मा गुरु जी में मिल जाएगी गुरु दीक्षा लिया हुआ व्यक्तित्वा गुरु को स्वर्ण करना हुआ व्यक्तित्वा कभी अपने जीवन में पशु होकर जन्म नहीं लेता वो फिर मानव होकर जन्म लेता और प्रायतन करता है गुरु उसको कींच लेता है यह होता है, यह विद्या की क्रिया है, जिसने गुरुदिक्षाली है, आज भी वह क्रिया है, जिसको भगवान श्यूण ने, रासलीला में किया और कृष्ण भगवान ने, अपने गोपिकाउं के साथ, जबकि साहरा संसार, मत्वरा का संसार देख रहा था, कृष्ण के तो झापिसाल कर रहे थे तो गोपिकाओं ने कहा कि कि हमें मोक्ष मिलेगा, मोक्ष के कोई रूज रूज है। सवर्ग के कोई रूज है। तुम्हें इतना पुन्य दासां में आधा श्रण काम पहुंचना चाहते हैं तो हम एंग तीन महावित्याएं सिद्ध करने होती हैं तब कृष्ण ने राधा करेव देखर कहा क्या इन गोपिकाओं को स्वर्ग मिलेगा क्या इन गोपिकाओं को वैकुंत मिलेगा कैलाश परवत में जा सकेंगे राधा ने का प्रभू इन्होंने तुमसे प्यार किया ये तुम्हारे साथ यहां मृत्य कर रही है तुम्हारे साथ अभी शिक्त है तुम्हारे से प्रेम करने वाली है तो हम एक नई सृष्टी के रिष्णा करेंगे और उस सृष्टी के रिष्णा हुई गोकुल या गोलोक आज भी गोलोग में कृष्ण का एक ऐसा रुख है ना वविकुंट है ना सुर्ग है ना कुछ नहीं है वहाँ गोबिकाई अनन्द के साथ रगे और कृष्ण ने रिष्णा करके कहा था ये मेरे है और मैं इनके लिए सर्गसी विस्ष्ट गोलोग की सुष्टी करता हूँ आपको भी कहता हूँ यही बात विश्वामित्र ने भी उस त्रिष्ण को के लिए सर्ग का नया सर्ग की रिष्णा की थी करशना करना चाहिए और नहीं कर सका लेकिन अगर आप गुरू के साथ जुड़े हुए हैं तो आपको गुरू कभी नर्क में ने जाने लेगा आपको अपने साथ ले जाएगा जहां वहा है और जन्म लेगा तो तुम भी जन्म लोंगे इस दिक्षा को बला और अति बला विद्या का गया है अगर हम आज गुरू जी के साथ एक विशिष्ट मंतर के साथ अगर नहाते हैं अभिशिक्त होते हैं और उस मंतर को केवल और केवल नहाते समय एक सो आठ बार बोलते हैं तो हम उस बलाती बर्याक शक्ति के साथ बिन मिनारोग के गुरू के साथ रहने क एक विशिष्ट कत्व को प्राप्त करते हैं उसे ही गुरु की होदे स्थाफन दिक्षा का आगया है उस दिक्षा के लिए जो प्रमपुज शुदी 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 ने कृष्ण को देकर कहा था कि ये मदुरूपे इंडुद्राक्षन मदु का अर्थ होता है इस संसार में तुम्हारे साथ ओम इठास वो कड़वाई नहीं तुम्हारे वाने में कड़वाई नहीं तुम्हारे रहने में न तुम्हारे जीने में कड़वाई नहीं अगर तुम उस मदुरूपे इंडुद्राक्ष को लेकर कोकाटे जी कहा था कि मैं बातरूं में ना लेता हूं वाँ पानी अच्छा नहीं है और फिर दो दो बार बताया कि पानी अच्छा आ रहा है मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ ना हैं मदरूप इंटराक्श लेकर आएं और ओम भीम नवहाँ जब करके हम सत्यान पोजा कर लेके जाएंगे जबकि मेरे समय नहीं है फिर पर मैं आपको समय देना चाहता हूं आप नाने के लिए वहाँ आजाएं कोकाटेजी भी वहाँ चले जाएं हम ना के फिर आके आना लेंगे जो ही चुक सादक है अपने को बलाव राती बलाव इद्या की साथ गुरू को हुर्दे में स्थापन करना चाहते हैं वो लोग मजरूपन दुद्राक्श लेकर नाने की जगा आजाएं आप सभी को पुना अशिर्वात देता हूं एक बार जैगोंश करेंगे आप एक बार नाने दुनी करें तब तक इसब लोग चलें हम नाने के लिए चलें कि जोशी कांचन जिंगा में पुर्णिमा के समय मेरी जर्दियोस पर मैंने देखा था कि बाबा महा उतार जिसे बाबा योगा उतार जिसे लोग एक बड़े वट्रुक्ष के नीचे रात में आकर बैटते हैं और जो वो आके बैटते हैं तो हाँ ऐसी सुखंद आती है जिसे कि उस सुखंद को अपने नहीं लिया और वे लिवातावर में को करते हुए निरने करते हैं कि अगले वर्ष हमें क्या करना है वो निरने लेकर हर पुर्णिमा के दिन इस संसार में अपने सादूओं के उस क दिखे या न दिखे हमारे सारे सादूओं की इच्छा है कि आपका दर्शन हमें हो और हम कांचन जंगा बढ़ा रहे हैं इसलिए इस बार का गुरुजन में दिवस हिमाले की उत्तराईयों में कांचन जंगा के पास 1921 सेप्रील को मना रहा हूं अब चाहता हूं कि आप सब गुरुजी का दर्शन कर सके और गुरुकृपा को प्राप्त कर सके ऐसी इच्छा रखता हुआ 1921 सेप्रील को कांचन जंगा के पास शिविर मैंने रखा है एक मनोकावना यह भी रखो कि हमें गुरुजन हो और आपकी इच्छा हैं सारी पुर्ण हो यह चोटा सा हिंत्र ह सफेद कादर प्राप लेना और उसका मंत्र इत्माला करना मैं यहां अभिशेक कर ज्याने के बाद आपको दिक्षा दूँगा आपको मुझे शंका सामयान में कुछ पूछने की दरूरत नहीं है आप जो भी इच्छा जो भी शंका है आप वो मना मामना पूर्ण होने के ल संतान नहीं हुआ मेरी बीबी सताती है मेरा बेटा सताता है मेरा व्यापार होना चाहिए और इसके लिए उतने बड़ी-बड़ी साधना करने कोई जरूरत नहीं है एक साधना आपको व्यापार चलना हो आपकी बेटी की शादी नहीं हो रही हो ऐसे जितने भी मनो कामना है आप बोल कर इसके उपर मनो कामना लिख लो, अब मेरे पास तो ऐसे ऐसे लोग हैं, जमीन बेशने के लिए भी तो गुरु चाहिए, गुरु मेरी जमीन ने भिकरी, अब गुरु क्या करें, जमीन तो आपको बेशने के लिए नहीं आता, आप गुरु गुरु बेटी को पुत्र होगा ही होगा, और गल्ती से उनके कहने पर नहीं हुआ तो गुरु जी के जान पर बढ़़ेरी को रिप् से काहफ वा हुआ खिर नहीं होआ, पुट्र होने के लिए जमीना आपकर काहगा ही कामरा कुछ स्था आस प्रशने के यूम, ने हमांने को याप भूने का y बात करेंगे बची को भात करेंगे तो गॉर्य है be real neту aство files के पारी रहा घांके बुए और धुरी पे और जित्स चीजे मेरे पासले और मुझे दुख यह होथ dating मैं आखिर में एक व्याववार एक गुरु मन गया हूं अध्यात्मीज में आप कोई कुछ में चाहिए और आपके शंका साधानों में मैं हर बार सुनते हुए हजार बार यहीं बाते सुनते हुए आता हूं कि बेटी की शादी घर में नहीं चल रहा है पैसा नहीं आ रहा है आप आज ही नहीं कोई भी पूर्णी मा को इस एंट्र को आप उतार कर एक माला जब करने के बाद इसे कोई इस कागत को बहते नदी में छोड़ दो आपकी जो भी इच्छा चल इतनी के अंदर पूर्ण होगी ऐसी साधना जो आपको अपने घर बैट कर कर सकते हैं ऐसी ना और नीचे एक मंत्र है उसके एक माला करना मंत्र का मंत्र इस प्रकार है ओम ही मारा ससिद्य करी हीम ओम नमा आप शंका समाधान पूछने से पहले आपकी इच्छा जो भी बोलो या उस पेपर पर आपकी शंका समाधान आपकी इच्छा लिख लो और मेरे पास दिक्षा मैं अश्रिवात देता हूं कि आप इसके बाद मुजिशन का समाधान के लिए रोकेंगे नहीं और आपका काम पूर्ण हो जाएगा अश्रिवात देता हूं बोलो परबोंजे सर्दूरे बनुआनकी पोकाडेजी आगे काड़े